दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से LTS में स्वागत है। आज का वीडियो जो है dividend को लेके हम एक बार फिर से आपके समक्ष आए हैं। dividend क्या है, किस प्रकार से एक समय के बाद आपको ये उतना पैसा देता है जो आप ऑलरेडी शुरुआत में लगाते हैं, उतना पैसा तो एक समय के बाद आपको साल का dividend आता है। तो जो यहाँ पे कमेंट है सज्जन का, और प्लस साथ में हम थोड़ा सा देखिए हमारे वीडियोस में एक मोटिवेशन होता है, आपको जागरूक करते हैं, आपके जो अंदर जो शक्तियाँ छिपी हुई हैं उनको हम जागृत करने की कोशिश करते हैं ताकि आप भली भांति समझ सकें कि पैसा किस प्रकार से भारतीय बाजार से बन जाता है। तो हमने कुछ एग्जाम्पल यानी कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है वीडियो, और कुछ Stocks भी आपको बताएंगे। तो कमेंट है, पहले वो समझ लेते हैं, उसी के अकॉर्डिंग हम वीडियो बनाएंगे। देखिए, कल का जो हमारा वीडियो था उस पर एक कमेंट आया था कमल जी का, sir good evening, I appreciate your efforts for spreading such a great knowledge and I am proud to be a part of LTS channel as a regular viewer. I have 20 lakh rupees and will add some in next few years. I would like to have a monthly money maybe as a dividend. Please suggest a good portfolio for dividend which cannot only protect my investment but it should also grow. Thank you. तो इनकी जो महत्वपूर्ण बात है कि ये ऐसा इन्वेस्टमेंट चाहते हैं, पोर्टफोलियो चाहते हैं जिससे इनको एक समय के बाद dividend यानी रेगुलर इनकम की जो है आमद होने लगे, और साथ ही जो इनका निवेश है वो भी सुरक्षित रहे। ऐसा नहीं है कि वो बढ़े ही ना, क्योंकि इन्होंने कहा कि it should also grow, यानी कि ग्रोथ वाली कंपनियां भी होनी चाहिए, पैसा भी, कैपिटल गेन भी मिलना चाहिए, साथ ही dividend भी मिले। तो यहाँ पे ये चीज़ निकल जाती है, पीएसयू कंपनीज आपको फिर नहीं लेनी है, ठीक है, क्योंकि पीएसयूज में ग्रोथ नहीं है। उसका कारण है कि जो प्राइवेट कंपनियां होती हैं उनका एक मालिक होता है या फिर एक मैनेजमेंट टीम होती है। लेकिन सरकारी कंपनियों में क्या होते हैं कि गवर्नमेंट बदलती हैं, ऑफिसर्स बदलते हैं, जो पदभार संभालने वाले हैं, तो कोई उनका मालिकाना हक किसी का नहीं होता, ठीक है। तो इस वजह से उन किसी कंपनी को लेके वो ऐसा नहीं सोचते कि चलो इसको और भी हम एक्सपैंड करें, कई ब्रांचेस खोल लें, कई शाखाएं खोल लें, कई दुकानें खोल लें, कई फैक्ट्रियाँ डाल लें, ऐसा कुछ नहीं होता। इसलिए पीएसयूज़ में बहुत ज़्यादा कैपिटल गेन मिलने की संभावना नहीं रहती, बशर्ते कि अच्छी कंपनियां होती हैं, कमाऊ कंपनियां होती हैं, चाहे तेल की कंपनियां हों चाहे और भी गवर्नमेंट कंपनियां हों, वहां से dividend यानी कि कमाऊ होती है तो dividend के रूप में मिलता रहता है, गवर्नमेंट को भी चाहिए होता पैसा। तो हम उन Stocks के बारे में चर्चा ज़रूर करेंगे, आगे पूरी डिटेल्स में देखिएगा, एग्जाम्पल सहित बताएंगे। लेकिन उससे पहले मैं आपको जागरूक करना चाहूँगा कि जो लोग आप 10-15 साल शेयर मार्केट में ऐसे ही निकाल देते हैं, दरअसल वो कहीं ना कहीं चूक रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए, जैसे कि जो इस धरती पर है, जो एक मेहनती है, जो दिमाग से शक्तिशाली है, जो पढ़ा लिखा है, जो समझदार है, कम पढ़ाई होने के बावजूद भी समझ है, तो वही इस धरती का सुख ले पाता है। वीर भोग्या वसुंधरा, वीर ही राज करते हैं ऐसी धरती पर। क्या होता है, ये आप गगनचुंबी इमारत देख रही हैं मुंबई शहर के, ये बिल्डिंगें देख रहे हैं आप, महंगे महंगे करोड़ों के फ्लैट्स हैं, लग्जरियस लाइफ है यहाँ के। इनमें कौन रह रहा है? आपको क्या लगता है यहाँ पे फावड़ा करने वाला कोई मजदूर रह रहा है? कोई जेसीबी चलाने वाला मजदूर रह रहा है यहाँ पे? जिनके पास दिमाग है, जिन्होंने डेवलप किया है समझदारी, तो वो टैलेंट विकसित करना, वो समझदारी विकसित करना, जिसने सीख लिया और जो समझ लिया, वो ज़रूर ऐसे बिल्डिंगों में ऐसे लग्जरी लाइफ जीते हैं, रहते हैं। एक उदाहरण के लिए, अगर कोई पढ़ा लिखा कोई अच्छी जॉब भी कर रहा है, मान लीजिए कि कोई इंसान है दो लाख रुपया महीने कमा रहा है, कई वर्षों से उसने कुछ पैसे जोड़े, मान लीजिए कि बीस लाख रुपए अगर उसने सारे खर्चे वर्चे बचा के बीस लाख रुपए बैंक में रखे हुए हैं और उसको बैंक में आके नहीं, अन्य ऐसे स्कीम्स में जो गवर्नमेंट की योजनाएं होती हैं या और भी जो प्राइवेट योजनाएं होती हैं, उनको वहाँ पे सात आठ परसेंट नौ परसेंट के हिसाब से मिलता रहता है। वहीं पे वो बीस लाख का साल का सिर्फ नौ परसेंट कमाते हैं, आठ परसेंट कमाते हैं, छः परसेंट कमाते हैं, लेकिन यहीं पे ये जो माइंडेड लोग हैं सीधे बैंक जाते हैं और बोलते हैं मैं यहाँ पे रहता हूँ, मेरा करोड़ों का फ्लैट है, मुझे एक करोड़ रुपए चाहिए। वो आपका ही पैसा रखा हुआ, आप जैसे कई लोगों का करोड़ों रुपए रखा हुआ जाता है, उठाता है और आता है किसी stock में, किसी एक्सपर्ट के एडवाइस से लगाता है, अगर खुद उसको नॉलेज नहीं है, और वो दो महीने में, एक महीने में, तीन महीने में, छः महीने में पच्चीस से तीस परसेंट रिटर्न मिल जाते हैं सुरक्षित तरीके से, लेकिन निकल जाता है। आपको भी पता है कि भारतीय बाज़ार में किसी किसी stock में एक दिन में दस परसेंट, बीस परसेंट तक भी अपर सर्किट लग जाता है। कोई अगर बहुत गौर से देख रहा है, किसी stock को ऑब्जर्व कर रहा है, कोई फंडामेंटली बहुत स्ट्रांग कंपनी है, आप देखिए बहुत सारे Stocks पे हम चर्चा करते हैं, आप हमारे वीडियोस देख सकते हैं, आप खुद भी आप रियलाइज़ करते होंगे कि ये कंपनी भाग गई, वो कंपनी भाग गई, पचासों कंपनियों में आपका ध्यान भटका हुआ होता, लेकिन कोई कॉन्सेंट्रेट होकर ऐसे शख्स किसी एक दो चार पाँच कंपनियों को घेरते हैं और बड़ा पैसा डालते हैं, एक करोड़ से बीस पच्चीस लाख रुपए कमा लेते हैं मात्र एक दो महीने में। और जो मेहनत कश इंसान है, बारह घंटे की जॉब करने के पश्चात जो सेविंग करता है, तो क्या होता है कि आपको भी उस चीज़ की लर्निंग लेनी है कि उस पैसे को ऐसे कहाँ लगाएं कि जिससे आप भी बड़ा पैसा बना सकें। तरीके बहुत हैं, टेक्निक्स बहुत हैं, लेकिन पब्लिक प्लेटफॉर्म पे ऐसी चीज़ें नहीं खुल के बताई जा सकती। तो यही मैं कहना चाहूँगा। लेकिन फिर भी आइए अब आगे बढ़ाते हैं। मान लीजिए इन सज्जन ने पूछा कि dividend भी हो सकता है ऐसे रेगुलर इनकम के लिए और पैसा भी सुरक्षित रहे।
तो हम उन कंपनियों के बारे में भी चर्चा करेंगे जिन्होंने हम पूछा है। लेकिन पहले ये तो बता दें कि क्या ऐसा वर्क करता है पास्ट की। तो हम कुछ कंपनियों का एग्जाम्पल देखिए, बहुत सारे dividend के वीडियोस बनाए हुए हैं, IT software हो गई, एफएमसीजी की हो गई। तो आज भी हम एक stock के बारे में चर्चा करने वाले हैं। तो लोग कहेंगे कि पास्ट के बारे में बात ना करें, मालिक आज के समय में भी आज के जो Stocks हैं उन पे भी हम चर्चा करते हैं। आप अपनी रिसर्च करने के पश्चात अगर इतना धैर्य है कि 10 साल, 15 साल, 20 साल होल्ड कर सकें, होल्ड का मतलब है कि जीवन भर ऐसी कंपनियां चलती रहें तो उनके साथ बने रहिए, इतना dividend आएगा। जैसे कि यहाँ पे देखिए कोई कंपनी है, नाम हम बाद में रिवील करेंगे, 2023 चल रहा, ठीक 20 साल पहले चले जाते हैं 2003 में। 2003 से लेकर 2004 में, 5 से पहले किसी ने एक हज़ार रुपये, किसी ने 1000 क्वांटिटी इकट्ठी कर ली इस कंपनी की। यहाँ पे फेस वैल्यू 10 की थी, एक की हो गई, यहाँ पे उसके शेयर्स हो गए 10,000, ठीक है, 10,000 शेयर्स की क्वांटिटी हो गई किसी ऐसे इन्वेस्टर की जिसने दो ढाई साल में 1000 शेयर्स किस तरीके से बना लिए। सीधे आते हैं, इस कंपनी ने बोनस भी दिया हुआ है, ये तो स्प्लिट हुआ था, अब बोनस भी दिया हुआ है। बोनस कब कब दिया, तो ये स्प्लिट हुई थी 2005 में, तो हम 2005 से ही पकड़ते हैं, इसके पहले बहुत पहले हो जाएगा, 1994 वगैरह छोड़ दीजिए, हम 20 साल पहले की बात कर रहे हैं। तो बोनस दिया तो 10,000 शेयर्स यहाँ पे हो गए, क्योंकि दो शेयर्स पे एक शेयर यहाँ पे मिल रहा है। बहुत ही सिंपल भाषा में मैं आपको बता रहा हूँ। तो यहाँ पे 15,000 शेयर्स हो गए। फिर यहाँ पे एक शेयर पे एक शेयर और मिल गया, जितनी क्वांटिटीज थी आपके पास वो डबल हो गई, तो यहाँ पे 30,000 शेयर्स आपके हो गए, ठीक है। अब अगेन यहाँ पे 2016 में इसने बोनस दिया, जिसके पास दो शेयर्स थे उनको एक शेयर और मिल गया, 30,000 जिसके पास शेयर्स थे उनके हो गए 45,000 शेयर्स, ठीक है। इन 20 वर्ष के पीरियड में, यानी कि 19-18 साल के पीरियड में उनको करीब 1000 शेयर्स, 45,000 शेयर्स हो गए। अब 45,000 शेयर्स जिसके पास हैं, तो सिर्फ ये तो हर साल dividend देती है, सिर्फ 2023 का भी dividend पकड़ लें, पंद्रह रुपये पचास पैसे, साढ़े चार सौ रुपये प्राइस के हिसाब से जो यील्ड निकल के आ रहा है वो आ रहा है 3.44%। आपको कंपनी मालूम पड़ गई होगी, बहुत प्रसिद्ध कंपनी है। तो पंद्रह रुपये पचास पैसे, फोर्टी फाइव थाउजेंड इंटू पंद्रह रुपये पचास, dividend निकल के आ रहा है छः लाख सत्तानवे हज़ार पाँच सौ रुपये। और आज की डेट में उस stock का प्राइस है साढ़े चार सौ रुपये, ठीक है। तो forty five thousand shares into four fifty जो अमाउंट बन जाती है दो करोड़ दो लाख पचास हज़ार।
ठीक है, तो आज की डेट में वो करोड़पति भी है, मात्र 1000 क्वांटिटी शेयर्स लिए थे और ऐसा नहीं कि उन दिनों सस्ता रहा होगा, बहुत पास्ट में नहीं जाएं, लेकिन बहुत सारी ऐसी कंपनियां आज की डेट में भी हैं, एफएमसीजी की हों, आईटी सॉफ्टवेयर की हों, जो फ्यूचर में बन सकती हैं। बस आपको पहचानना है, यही तो कला है कि कौन सी कंपनी बनी रह सकती है 20 साल, तो आपको बहुत सारे पैसे बन जाते हैं। dividend, dividend से साल का सिर्फ 6 लाख और इतने 20 सालों से एवरी ईयर जो है dividend दे रही है, आप री इन्वेस्ट करते गए तो आपके पास तो लाखों क्वांटिटीज हो जाती। और इस कंपनी का नाम है आईटीसी। ठीक है, इस तरीके से हमने एच सी एल टेक, विप्रो हो, इन्फोसिस हो, टी सी एस हो, इन सब Stocks के बारे में चर्चा किया हुआ, ब्रिटानिया हो, सबके बारे में बताया हुआ है कि किस प्रकार का dividend आज दे रही हैं। लेकिन आज की डेट में बहुत बड़ी कंपनीज जो ऑलरेडी इतनी बड़ी प्राइस की, इतनी बड़ी मार्केट कैप की हो गई, उनको मैं आपको लेने को नहीं कह सकता। लेकिन आपको किस तरीके की कंपनियां लेनी है, अगर आपको ग्रोथ चाहिए तो पीएसयू कंपनी नहीं होनी चाहिए। हालांकि हमने पीएसयू कंपनी के बारे में बहुत सारे चर्चा की, जैसे कि जब वो सही वैल्यूएशन पे थे और सस्ते वैल्यूएशन के अलावा भी देखा जाए तो छोटी कंपनियां थी, न्यू लिस्टेड थी, जैसे कि जब आईआरसीटीसी थी तो हम खूब ढिंढोरा पीट पीट के कम से कम देखा जाए जब लिस्ट हुई थी बहुत लोगों ने लिया भी होगा, काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा हुआ। आईआरएफसी हो गई, आरवीएनएल हो गई, लेकिन अब जो है वो काफ़ी भाग चुकी हैं। तो इस तरीके से जैसे कि अगर हम एफएमसीजी को कंसीडर करें, क्योंकि हमें लगता है कि एफएमसीजी की जो कुछ अच्छी कंपनियां हैं भविष्य में चलती रहेंगी, क्योंकि इनका कंजप्शन बहुत ज़्यादा है, खाने पीने की चीज़ों की मांग बनी रहेगी। आदमी देखिए एक बार कपड़े भी ना पहने, एक धोती में ही, जैसे महात्मा गांधी जी एक वस्त्र से ही आ, काम निकाल लेते थे, खाना पीना तो शरीर को चाहिए, नहीं तो इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाएगी, है ना। तो ये कंपनियां चलती रहेंगी। आटा, दाल, चावल, ब्रेड, बटर, बन मस्का, ये सारा कुछ एफएमसीजी के तहत आती हैं। या और फिर आईटी सॉफ्ट की कंपनी हो गई, इनके पास भी अच्छा कैश आता है, नकदी आता है, और इनको बहुत ज़्यादा तामझाम नहीं करना पड़ता कि फैक्ट्रीज डालनी है, इतनी ब्रांचेस खोलनी है, यहाँ ज़मीन लेनी है, ट्रैक्टर्स लेने हैं, कारें लेनी हैं। बहुत ही कम खर्च रहता है एक्सपेंशन के नाम पे। तो एफएमसीजी में अगर आज की डेट में छोटी-मोटी कंपनियां तो बहुत सारी हैं, लेकिन जो अच्छी कंपनियां हैं तो इन Stocks को हम रेफरेंस के लिए बता रहे हैं, इनमें कोई हमारा रिकमेंडेशन नहीं है, आपको अपनी स्टडी करनी पड़ेगी, अपने Adviser से मशवरा करना पड़ेगा। विक्टस फूड हो गया, है ना, बीकाजी हो गए, एल टी फूड्स हो गया। और बहुत छोटी कंपनियां आपको नहीं सजेस्ट कर सकते क्योंकि उनमें थोड़ा रिस्क भी रहता है। तो ये जो कंपनियां हैं, इस तरीके की बहुत सारी और भी कंपनियां हैं फूड्स की या ऐसे एफएमसीजी की, जिनको आप ध्यान में रख सकते हैं। साथ ही आपको देखना है कि किस प्रकार से उनके प्रोडक्ट्स में डाइवर्सिफिकेशन भी है।
जैसे बिक्टस फूड हो गया, बीकाजी हो गया, और ऐसी कंपनियां आज जो dividend दे रही हैं जो बहुत पहले लिस्ट हुई थी, जैसे आईटीसी हो गई, ब्रिटानिया हो गया, मैरिको हो गया, डाबर हो गया, ये सारी कंपनियां आज की डेट में इतनी ज़्यादा शेयर्स की क्वांटिटी बढ़ा चुकी हैं और इतना ज़्यादा पैसा भी dividend के रूप में देती हैं और कीमत भी आज पैसे की काफ़ी बड़ी हो चुकी है। और अगर IT software में जाएं तो टाटा एलेक्सी हो गई, कोफोर्ज हो गई, कोफोर्ज का यील्ड थोड़ा अच्छा है, dividend yield, persistent हो गई, LTTS हो गई, KPIT हो गई, हैप्पीएस्ट माइंड्स हो गई, लेटेंट व्यू हो गई। ठीक है, तो ये जो छोटी कंपनी है इनमें आपको पहचानना है। बहुत ज़्यादा बड़ा पोर्टफोलियो dividend को लेके नहीं बनाना है, आपको कुछ FMCG के रख लेनी है, कुछ IT software के रख लेनी है, और यदि आपको लगता है किसी और भी सेक्टर में जो अच्छा dividend दे सकती है, अच्छी कंपनी हो, तो उनको भी आप कंसिडर कर सकते हैं। मेरे ख्याल से 3-4 कंपनियां रखिए dividend को लेके और उन्हें में भरते जाइए। बाकी और भी ग्रोथ वाले Stocks आप चुन लीजिए जो मल्टी बैगर टाइप के हों, जो dividend भले ही अच्छा ना देते हों लेकिन आपके पैसे को कई गुना कर सकते हैं। बहुत सारी ऐसी कंपनियां हैं जिनमें हो सकता है कि आपको दस, आठ दस सालों में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखे, जैसे कि अभी कुछ कंपनियां हैं जो dividend तो बिल्कुल भी नहीं देंगी, देंगी तो नाम मात्र का देंगी लेकिन आपके पैसे को कई गुना कर देंगी। जैसे कि इन दिनों इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरर्स हैं, कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग वाली कंपनियां होती हैं, तो इतना ज़्यादा उनमें मार्जिन होता ही नहीं है, लेकिन इतनी ज़्यादा ग्रोथ है, फटाफट इतने ज़्यादा बढ़ रही हैं कि पैसा या बाज़ार उसको वैल्यू दे रहा है, तो काफ़ी अच्छा खासा जो है वहाँ पे आपका पैसा बन सकता है। Thank you for watching this video friends.